नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा के ये विशेष अंक हमारे साथ। एक सुंदर सी फीमेल हथेली है, आप महिला जातिका हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विश्लेषण के लिए है। आपका पहला सवाल है, क्योंकि बहुत सारे सवाल किए हैं। एक्चुअली क्या होता है कि जब सवाल किए जाते हैं, अगर वो थोड़ा सा जिसको संक्षिप्त कहते हैं उसमें हो और सार हिसाब से लिखा हुआ हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है विश्लेषण करने में। आपका पहला सवाल है, हाल ही में स्टॉक ट्रेडिंग शुरू की, क्या ट्रेडिंग मेरे लिए एक अच्छा विकल्प है? मैं इसका आनंद लेती हूँ, लेकिन जब भी मैं किसी व्यापार में प्रवेश करती हूँ तो चिंतित हो जाती हूँ। ये आपका पहला सवाल है। आपने हाल ही में एक स्टॉक ट्रेडिंग शुरू की है और आप पूछ रही हैं क्या मेरे लिए अच्छा विकल्प है कि नहीं है। दूसरी कह रही हूँ मैं इसका आनंद तो लेती हूँ, लेकिन जब भी मैं किसी भी व्यापार को शुरू करती हूँ या उसमें प्रवेश करती हूँ तो थोड़ा सा चिंतित हो जाती हूँ। देखिएगा यहाँ पे अगर हम देखें, आपका सूर्य के पर्वत पे एक बहुत बड़ा त्रिकोण बनता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पे अगर हम देखें तो बुध की लकीरें भी बहुत शानदार स्थिति में है और ये स्पष्ट तरीके से बता रही है। ये जो इस प्रकार से बना हुआ है यहाँ पे कि निश्चित ही आप जो भी व्यवसाय कर रहे हैं, जो विकल्प आपने चुना है, उसमें आपको लाभ की प्राप्ति होगी, स्पष्ट तरीके से बता रहा है। दूसरा, आपकी बुध की रेखा स्पष्ट बता रही है कि देखा कहीं ना कहीं आयु आपकी बहुत शानदार रहेगी। ये आयु को बढ़ाने वाली है और दो लकीरें हैं, एक भी नहीं, एक दूसरे को बल प्रदान कर रही है, पावर देती हुई दिखाई दे रही है। और मणिबंध में आप अगर देखें तो तीन लकीरों पहले से ही है, चौथी लकीर और आ रही है। और देखिएगा हथेली में कभी भी हो 0.1% भी किंतु परंतु नहीं होता है। ये जो भी चीज़ें कहती एकदम सत्य कहती हैं। क्यों कहती हैं? क्योंकि हमारा जो शरीर बना है वो पंच तत्वों से बना है, पंचभूत से बना है और हमारे शरीर में सातों चक्र मौजूद होती हैं। और ये हाथ जो होता है हमारे बॉडी का पार्ट है।
इसकी जो नसें हैं वो हमारे ब्रेन से जुड़ी हुई होती हैं। तो हथेली में जो भी रेखाएँ आती हैं वो अगर आप सही रूप में कहें, जन्म पत्री में भी एक अक्षांश इधर उधर हो जाए, पूरे जन्म पत्री का जो फलादेश है वो बदल जाता है। लेकिन हथेली का फलादेश एक्यूरेट रहता है, इसलिए सामुद्रिक विज्ञान पे लोगों का भरोसा सबसे ज़्यादा है। और दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, मेरे चैनल को खंगालिए, प्रत्येक दिन कई हाथों का विश्लेषण आपको उसमें नजर आएगा। ये विश्वसनीयता क्यों आती है? क्योंकि जो भी हथेली का विश्लेषण करता है एक्यूरेट फलित होता है और वो अपने पूरे परिवार का विश्लेषण दे देता है कि वास्तव में आपने जो चीज़ें बताई हैं वो एक्यूरेट है। अब यहाँ पे देखेंगे तो जब चार रेखाएँ उदयमान स्थिति में इसमें हो जैसे आपकी आ रही है, तो हमारे ग्रंथों में साफ लिखा है ऐसे व्यक्ति की चाहे महिला हो या पुरुष हो, जो आयु होती है वो बहुत लंबी होती है, कहीं ना कहीं 120 के करीबन ऐसा व्यक्ति जीता है। लेकिन ये कलयुग है, इसमें 120 नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि कलयुग है तो इसमें हम इसको ठीक आधा लाते हैं। आधा कितना लाते हैं? 90 और 100 के बीच में। सतायु इस कलयुग में आयु मानी गई है, तो उसमें से हम 10 या 5 कम करके बताते हैं। व्यक्ति ज़्यादा जीता है, ये बात बहुत अच्छी बात है, लेकिन एकदम हम बताएँगे तुम 120 वर्ष जिएँगे तो इसमें कोई लॉजिक नहीं होता है। लेकिन ये रेखाएँ बताती हैं कि व्यक्ति की जो उम्र है बहुत लंबी है, क्योंकि ये दो रेखाएँ आयुष को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है, आयु को बढ़ाने वाले लकीरें हैं। और ये केतु आपकी उम्र को एकदम पैराग्राफ पे रख के बताता है कि व्यक्ति की जो आयु है वो बहुत लंबी है, करीबन सतायु है व्यक्ति की आयु, 95 प्लस यहाँ पे आयु स्पष्ट दिखाई दे रही है। और ट्रेडिंग में आप जो है अच्छा कर सकते हैं, ये आपने अच्छी शुरुआत की है, इसमें कोई दुविधा नहीं है। अब आपने लिखा है कि मैं आनंद तो लेती हूँ, लेकिन जब भी किसी व्यापार में प्रवेश करती हूँ तो चिंतित हो जाती हूँ। जी, क्योंकि आप देखेंगे आपकी हथेली में एक दूसरे को काटती हुई बहुत सारी लकीरें दिखाई दे रही है और ये लकीरों का जाल ये स्पष्ट रूप में बताता है कि आप उलझन में हैं, आप दुविधा में हैं, आप कन्फ्यूजन में बहुत ज़्यादा है और आपकी जो निर्णय लेने की क्षमता है धीरे धीरे क्षीण हो रही है, आप सही से निर्णय भी नहीं ले पा रही हैं। स्पष्ट तरीके से ये बता रहा है। और कहीं ना कहीं ये उलझन चिंता के रूप में बनी हुई है और आपका जो आत्मविश्वास है उसको ये लगातार क्या कर रही है, डिगा रही है। तो ये इसका पहला सवाल का उत्तर है। दूसरा, आपने लिखा है स्वास्थ्य। अब तक मैंने बहुत अच्छे स्वास्थ्य का आनंद लिया है, लेकिन आगे कैसा रहेगा ये एक्चुअल आपका पूछने का कारण है। अब देखो यहाँ पे ये आपकी जो है स्वास्थ्य की लकीर है, यहाँ पे एक त्रिभुज बन रहा है, लेकिन स्वास्थ्य की लकीर सुंदर और अच्छी है। ये आपके आरोग्य के बारे में बताती है, आपके तंदुरुस्ती के बारे में बताती है और आपके जो है स्वास्थ्य के बारे में बताती है। स्पष्ट तौर पे कह रही है कि स्वास्थ्य का मामला हो, आरोग्य का मामला हो या तंदुरुस्ती का मामला हो, ऐसी कोई बीमारी उत्पन्न नहीं होगी जो लाइलाज हो, जिसका इलाज ही संभव न हो या जो बहुत कष्टकारक हो। ऐसी कोई बीमारी घर नहीं करेगी जो जीवन को एकदम संकट में डाले, ये चीज़ नहीं है। लेकिन ग्रहों से संबंधित, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां रहेंगी, उसमें भी विशेषकर ये उलझन की स्थिति जो मानसिक विकार है, कन्फ्यूजन की स्थिति और जो डिप्रेशन की स्थिति है, ये आप जब तक अपने आप उबरना नहीं चाहेंगे इन चीज़ों से आप उबरेंगे नहीं। और इन चीज़ों को कैसे ठीक करें, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया है, उस क्रिया को मैं ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ। जितनी ज़्यादा करेंगी, जितनी तन्मयता से करेंगी, जीवन में आपको उतना ही अच्छा फायदा होगा। दूसरी बात है, अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का आपको ध्यान रखना है, पेट का जरूर ध्यान रखना है। पेट की परेशानियां आपको परेशान कर सकती है। जल का सेवन ज़्यादा करें, खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दूसरी बात, ये रेखाएं एक तो क्या बताती है कि निश्चित रूप से आपका आयुष बढ़ेगा, जीवन में सफलता निश्चित मिलेगी और व्यवसाय में तरक्की मिलेगी। बोलने के ढंग के कारण भी आप आने वाले समय में क्या करेंगे, धन कमाएंगे। ये दोनों के लिए अच्छी है और एक दूसरे को पावर दे रही है तो बहुत ही अच्छी है। अब आपका तीसरा जो सवाल है वो अगर हम देखें, वित्तीय सुरक्षा, स्थिरता यो कैसे होगा, मनी आपका जो धन का पोजीशन है वो कैसा रहेगा। यहाँ पे ये दूसरी रेखा देखें मणिबंध की, तो ये रेखा संपत्ति की रेखा है, धन की रेखा है और ये भाग्य रेखा से संबंध रखती है। दोनों बहुत सुंदर है, लेकिन वर्तमान में जो है नाड़ी रेखाएं इसको बहुत ज़्यादा काट रही है।
अब आपने क्या करना है, एक केवल दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है और सूर्य उपासना करनी है। ये दो चीज़ अगर आप करती हैं तो आपकी रेखाएँ स्पष्ट कह रही हैं कि आपका धन का मामला है, चाहे करियर का मामला है, निश्चित ही वो बहुत सुंदर रहेगा, ठीक ठाक रहेगा, चिंता करने की जरूरत नहीं होगी। अब आपने चौथा सवाल किया है, मन की शांति, खुशी। मेरे पति के साथ साथ मेरे दो बेटों के साथ बहुत अच्छे संबंध होने के बावजूद मुझे बेवजह चिंता करने की आदत है। अब देखिएगा यहाँ पे एक तो आपकी हथेली में एक दूसरे को काटती हुई रेखाओं का जाल बन रहा है, दूसरा आपका जो शुक्र का पर्वत है, ये शुक्र का पर्वत जाल से भरा पड़ा है। अब जब ये लकीरें आती हैं, देखिएगा स्पष्ट तरीके से, तो सबसे पहला प्रभाव आपके मन और आपके मस्तिष्क पे पड़ता है। लगातार उलझन की स्थिति, कंफ्यूजन की स्थिति और दुविधा की स्थिति को पैदा करती है और चिंतातुर स्वभाव बनाती है। दूसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से ये आपको परेशान करती है। तीसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं विकार आने बैठ जाते हैं। चौथा प्रभाव इसका आपके रिश्तों पे पड़ता है। कुछ नहीं है तो रिश्तों को लेके चिंताएँ रहती है, सब कुछ ठीक होने पर। और पांचवा इसका प्रभाव आपके जो कार्य है, आपकी जो डेवलपमेंट है, प्रोग्रेस है, उस पर पड़ता है। तो इसका कारण ये है और इसके लिए एक दिव्य सूर्य क्रिया और वनस्पति स्नान मैं आपको दे, दे रहा हूँ। निश्चित ही बहुत शानदार स्थिति में आएगा और पूरा सुख का भोग आप कर पाएँगे। पांचवा, जीवन काल। और ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक बहुत रुचिकर जो है प्रश्न आपने किया है। अब मुझे नहीं समझ में आ रहा आप क्यों इस चिंता में पड़े हैं, ये समझ से परे है। जीवन काल, कई साल पहले किसी ज्योतिषी ने आपकी कुंडली पर कुछ तारीखें लिखी थी और यह जून 2022 तक की थी, जो ये साल है। निश्चित नहीं इसका क्या मतलब है। अगर मेरा जीवन काल इस साल जून तक ही है तो मुझे उसी के अनुसार योजना बनाना शुरू कर देना चाहिए।
अब मुझे पता चला कि आपकी हथेली में जो लकीरें हैं वो उलझन, चिंता, दुविधा और कन्फ्यूजन क्यों बता रही है, क्योंकि आपके अंदर कुछ ऐसी चीज़ घुस गई है कि कोई कितना भी समझाए लेकिन आप समझ नहीं पाएंगे। और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, आपकी उम्र जून में ख़त्म नहीं हो रही है, उसका कारण है। देखो, किसी भी आप जो है, जो पंडित हो, जो एस्ट्रोलॉजर हो, कंप्यूटर से निकालने वाला नहीं, जो वास्तव में पुरानी चीज़ों को जानता हो, पुराने ज़माने में क्या होता था और अभी भी ये चलता है, ये स्थिति जो ज्योतिष को जानता है कि वार्षिक वर्षफल लगते हैं, चाहे हथेली का हो चाहे कुंडली का हो, और उसमें जो उस टाइम की छपती थी पत्रिका, उसमें एक निश्चित डेट होती थी, वहीं तक वो डेट लिख लेते थे और प्रत्येक साल उस डेट को बढ़ाते थे। मानी दूसरी जन्म पत्री जब वो डेट चली जाती थी, दूसरी जन्म कागज लेके उसमें बनाते थे और उतना ही आगे और बढ़ाते थे। लेकिन आपने सिर्फ एक या दो ही बार दिखाई है और जो लास्ट में बनी होगी वो अपने पास रखी, उसके बाद बनाई नहीं, वर्षफल नहीं लगाया, तो 2022 जून ही तो लिखा जाएगा, क्योंकि उसके बाद आपने बनाया नहीं, दूसरा पर्चा उन्होंने दिया नहीं। और अब क्या है, कंप्यूटर के ज़माना है, अब आप हज़ार वर्षों के लिखेंगे तो वो पूरा फलादेश हज़ार वर्षों का निकलेगा, भले आप एक साल एक साल जियो, सौ साल जियो, लेकिन आपका पूरा हज़ार का वर्ष का निकालेंगे तो वो भी निकलेगा। तो ऐसा कदापि नहीं है कि जून में आपका जीवन लीला ही खत्म हो रही है, ये आपके अंदर भ्रम है, आपकी हथेली सतायु बता रही है आपको और गारंटेड देखेगा आप जून में और भी ज़्यादा जो है स्वस्थ रहेंगी, खुश रहेंगी और आपको बहुत अच्छा लाभ भी होगा, गारंटेड है। आपकी हथेली बता रही है, बहुत सौभाग्यशाली हथेली है आपकी, बहुत लंबी उम्र है। और देखिएगा सबसे ज़्यादा बड़ी ये डबल है, ठीक। तो ये तो आयु को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। दूसरी बात कि तुम्हें चार रेखाएं आप कहीं भी अच्छे ग्रंथ को पढ़ लेना जो विशिष्ट ज्योतिषियों ने लिखा हो, 120 वर्ष ऐसे लोगों की आयु बताई गई है। लेकिन 120 वर्ष नहीं, 95 प्लस तो है। मैं मैं तो कम कर रहा हूँ, 95 प्लस तो है। तो जून 2022 में आपको 90 साल हो रहे हैं, आप याद रखिएगा, उसके बाद फ़ोन कर लीजिएगा कि मैं हूँ जी, धरती पे हूँ, बहुत अच्छी हूँ, ठीक है ना। ये तो एक मजाक सा है, इस पे ध्यान मत दीजिएगा। छठवां क्वेश्चन, हम अब से लगभग दो वर्षों में कनाडा स्थानांतरित होने के इच्छुक हैं, क्योंकि हमारे दोनों बेटे वहाँ हैं, क्या यह संभव होगा? देखिएगा, आपकी हथेली में जो ये चिन्ह बन रहे हैं, ये स्पष्ट कह रहे हैं कि यदि आप कोशिश करते हैं, ठीक है ना, कोशिश करते हैं और जाने की तैयारी करते हैं कि वास्तव में जाना ही जाना है, तो हंड्रेड परसेंट आपके योग बन रहे हैं। आप निश्चित तौर पे विदेश यात्रा करेंगे और विदेश में अपने बच्चों के साथ बहुत आनंदपूर्वक रहेंगे। अब दूसरा आपने जो है एक अंतिम प्रश्न लिखा है। आपने लिखा है कि हमने बेंगलुरु के साथ साथ गुरुग्राम में, मानी गुड़गांव में भी संपत्ति में निवेश किया था। दुर्भाग्य से इनमें से कई अब तक खराब निवेश बन गए हैं। क्या हम कुछ ठीक होने की उम्मीद कर सकते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर मैं ना कहूँगा, और उसका कारण है आपकी हथेली में नाड़ी रेखाएँ जो मंगल क्षेत्र है, जो संपत्ति को देखता है, और इसमें क्रॉस का अलग चिन्ह है। ये बता रहा है कि इसमें आपको लाभ के बजाय धन हानि, इसके व्यापार में लाभ के बजाय व्यापार हानि, और ज़्यादा अगर विवाद की स्थिति में पड़ते हैं तो कोर्ट कचहरी का मामला निश्चित रूप से ये इसको बता रहा है। तो इसमें मैं सॉरी कहूँगा आपसे, क्योंकि आपकी हथेली इस चीज़ को बिल्कुल एक्यूरेट 0.1% भी लाभ की स्थिति में नहीं ले जा रही है। तो ये थे आपके प्रश्नों के उत्तर, और मुझे उम्मीद है आपको हर प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा और एक सही तरीके से मिल गया होगा। अब चलते हैं आपकी हथेली में, साथ साथ में मैं उपाय भी दूंगा ऑडियो के माध्यम से, और लिख करके जरूर करिएगा। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में अच्छा खासा विश्वास रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। ये बहुत सुंदर अच्छी स्थिति में है और एक सही अनुपात में खड़ी है। आपकी मानसिक क्षमता बहुत अच्छी है, लेकिन चिंता ने क्षमता को कम कर लिया है। आपकी आध्यात्मिक क्षमता बहुत तीव्र है, इसको बनाए रखिएगा, बहुत अच्छा फायदा होगा।
दूसरी बात है कि आप स्वाभिमानी हैं, विवेक आपके अंदर है, औरों की मदद करने वाला व्यक्तित्व तो छुपा हुआ है और आप बुद्धिमान भी बहुत अच्छी हैं, भाग्यवान हैं, आपका भाग्य बहुत अच्छा है। सही में कहें तो एक लक्ष्मी के भाग्य को लेके आप आई हैं। आपके भाग्य के कारण ही आपका परिवार लक्ष्मी से युक्त है। अष्टलक्ष्मी आपके घर के अंदर आपके कारण है और ऐसी भाग्यवान स्त्री का होना कई जन्मों के जो हमारे तप होते हैं ना, उसके कारण ऐसी माँ, ऐसी बीवी, ऐसी बहन मिलती है, ऐसी सहेलियाँ मिलती हैं। आपने बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं और उन लोगों ने भी जिनके परिवार में आप हैं बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं जिनको आप मिली हैं। तो आप अपने को बहुत पुण्यशाली समझो, बहुत भाग्यवान हैं आप, साक्षात लक्ष्मी हैं। लेकिन इसके तीसरे पौरवे में यहाँ पे बहुत बड़ा छिद्र है। जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ रही होंगी, या तो संघर्ष रहा होगा, या तो खर्चीला स्वभाव रहा होगा, या धन के महत्व को नहीं समझ पाए होंगे, कुछ ना कुछ जरूर रहा होगा। ये उंगली इस तरह से झुक रही है मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा जबरदस्त है और बनी रहेगी। दोनों उंगलियां बराबर हैं अगर हम ध्यान से देखें, और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी है। धन और यश की भूख है आपको, पैसा और सम्मान आपके लिए जरूरी हो गया है और इस समय जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही बनाया हुआ है। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी और धन के प्रबंधन में भी कोई कमी नहीं रहेगी, ये बता रहा है। लेकिन आपके विचारों में स्वतंत्रता ज़्यादा रहेगी, अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी और ज़्यादातर लोग नहीं जीत पाएंगे आपसे, खासकर आपके परिवार वाले। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है। आपकी महत्वाकांक्षाएं बहुत अच्छी हैं, बहुत आगे बढ़ने की निरंतर सकारात्मक सोच बनी हुई है। आपकी इच्छा भी एक अच्छे स्तर तक पहुंचने की है और इसके लिए कुछ भी करना पड़े करने को भी तैयार है। एक रेखा यहाँ से निकल रही है, देखिएगा। थोड़ा दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है उसके भोगने में थोड़ा हल्की कठिनाइयाँ, चाहे शारीरिक तौर पे हो, चाहे मानसिक तौर पे हो, चाहे कुछ और वजहें हो, लेकिन दिखाई दे रही है। इसके लिए मैं एक दिव्य योग ध्यान की क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करिएगा, ये चीज़ निकल जाएगी।
मस्तिष्क रेखा अगर हम देखते हैं, इस प्रकार से बढ़ रही है और यहाँ पे इस प्रकार से चीज़ें आ रही है। बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है। एक से ज़्यादा क्षेत्रों से अर्थोपार्जन करने का बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं। और यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो निश्चित रूप से जो है एक वर्ग का चिन्ह बन रहा है और बल्कि दो बन रहे हैं। ये बता रहे हैं कि कैसी भी स्थिति हो, धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व रहेगा। विदेशों से भी आपकी हथेली में पैसा आएगा, चाहे किसी भी रूप में आए। स्पष्ट तरीके से जो है ये बता रहा है। बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है और विवेकवान व्यक्तित्व है। अब यहाँ पे देखेंगे तो मैं अगर चतुष्कोण गिनाऊं तो आपकी हथेली में बहुत ज़्यादा चतुष्कोण है। व्यापार के बहुत सुंदर योग हैं आपके, कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। जीवन रेखा बहुत सुंदर है और कहीं ना कहीं जो है जन्म स्थान से दूर आपकी जो है तरक्की ज़्यादा दिखाई दे रही। भाग्य बहुत अच्छा साथ देता हुआ दिखाई दे रहा है और रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आकर्षण ज़्यादा रहेगा। थोड़ा सा जो है हथेली में पैसा टिकना थोड़ा कम हो रहा है तो दिव्य योग ध्यान और वनस्पति स्नान जरूर करें। दिव्य योग ध्यान क्रिया और वनस्पति स्नान आपके लिए बहुत जरूरी है। शुक्र का पर्वत बहुत सुंदर है। यहाँ पे वर्टिकल लाइनें दिखाई दे रही है। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन है। जिस कार्य को हाथ में ले लेती है, जब तक पूरा नहीं होता छोड़ती नहीं है। बहुत सुंदर स्थिति में है। देखिए, परिवार का सपोर्ट, दाम्पत्य जीवन का सपोर्ट बहुत अच्छा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इसमें जो है बहुत रेखाएँ हैं। ये किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रही हैं, चिंता भी कर रही हैं। ये इस बात की ओर जो है इशारा कर रहा है। निम्न मंगल, कंफ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति और उलझन की स्थिति पैदा कर रहा है और निर्णय लेने की क्षमता में असर डाल रहा है। उच्च मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रख रहा है। अच्छा भोजन प्रिय आपको बता रहा है। हर समय कुछ ना कुछ खाने की प्रवृत्ति को जन्म दे रहा है और थोड़ा अभिमान का पुट भी देता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हल्की मछली का आकार बन रहा है। ये पूरा बनता है तो दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति जीवन में कराएगा, ये बता रहा है। सुबह उठने में थोड़ा आलस्य रहेगा, कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ शनि के कारण बनी रहेंगी। सूर्य आपका बहुत डाउन स्थिति में है तो थोड़ा सूर्य को ठीक करें, अच्छे परिणाम देगा। बुध भी आपका बहुत डाउन स्थिति में है तो थोड़ा बुध का भी प्रयोग जरूर करें, मैं उपाय दूँगा। चंद्रमा की स्थिति देखें, चंद्रमा अनबैलेंस है, जिसके कारण मन आपका बहुत ज़्यादा गड़बड़ रहता है, मानसिक परेशानी बनी रहती है। कई बार आप बहुत ज़्यादा भावुक हो जाती हैं और थोड़ा देखें तो इमोशनली भी बहुत परेशान हो जाती हैं।
और आपका मन कई बार व्याकुल हो जाता है, भटक जाता है, कार्यों में मन नहीं लगता है और कई बार बेचैन सा हो जाता है, मन अच्छा नहीं रहता है और मन से सीधा जुड़ा हुआ है डाइजेस्टिव सिस्टम, इसलिए मन सही नहीं रहता तो पेट की दिक्कतें भी कहीं ना कहीं आने की संभावना को दिखा रहा है। जल का सेवन ज़्यादा करें। चंद्रमा निगेटिव स्थिति में है, नींद आने में दिक्कतों का सामना निश्चित तौर पे करना पड़ सकता है। देखें, मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। अब उपाय मैं क्या-क्या दूंगा देखिएगा। सबसे पहले मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया, फिर से सुनिएगा, दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूं, जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा, मैं बस दो ही उपाय दे रहा हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं क्योंकि ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन इनकी ज़रूरत है। दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया की, और एक वनस्पति स्नान आपको दे रहा हूँ। बस इसको करिएगा और यकीन मानिएगा आपकी बहुत लंबी आयु है, आपके जीवन में हर सुख है, आप साक्षात लक्ष्मी हैं और क्या कहूँ, लेकिन चीज़ों को करना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।